हेल्लो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? क्या आज आप कुछ नया सीखने के लिए तैयार हैं? बहुत बढ़िया! मूर्थ और अमूर्थ रूप में संख्याओं को जोड़ना और लिखना वीडियो में हम सीखेंगे मूर्थ से अमूर्थ की और बढ़ते हुए संख्याओं का जोड़ करना संख्याओं का जोड़ करने की दो विधियां दीदी, देखो आज मैं रंगीन पैंसिलों का नया बॉक्स लाई हूँ अरे वाह, ज़रा गिनकर ये तो बताओ कि इसमें कितनी रंगीन पैंसिले हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ इसमें आठ पैंसिले हैं दीदी देखो, मेरे पास भी रंगीन पैंसिलों का एक बॉक्स ही है और इसमें दस पैंसिले हैं बच्चों, तुम सबने वस्तुओं को मिला कर जोड़ना सीख लिया है तो अब तुम ये पता कर सकते हो कि इन दोनों बॉक्सों में कुल मिला कर कितनी पैंसिले हैं, है न? हाँ दीदी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा दीदी, ये सारी मिला कर हुई अठारा पैंसिलें बिल्कुल सही, शाबबाश यानि की, दोनों बॉक्सों में कुल मिला कर अठारा पैंसिले हैं तो बच्चों, यहां हमने दोनों बॉक्सों की पैंसिलों का मूर्थ रूप में गिन कर जोड किया, है ना? बच्चों, आज मैंने अपने आंगन में लगे मिर्च के पौधे से कुछ मिर्चें तोड़ी उन में से 9 मिर्चें लाग और 5 मिर्चें हरी थी अब मुझे यह पता करना है कि मैंने कुल कितनी मिर्चें तोड़ी तो इसके लिए हम क्या करेंगे? जोड ही करेंगे दीदी याद है ना बच्चों, अमूर्थ रूप में जोड करते समय पहली विधिया तरीके में हम दोनों संख्याओं को आमने सामने लिख कर उनके बीच एक जोड का चिन्ह लगा देते हैं और उत्तर से पहले बराबर का चिन्ह भी लगाते हैं ना दीदी? हाँ पटर अब हम इसी तरह इन मिर्चों का भी अमूर्थ रूप में जोड करेंगे तो अब 9 प्लस 5 कुल मिला कर हो गई एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चोड़ह चोड़ह मिर्चे तो इसे लिखेंगे 9 प्लस 5 बराबर 14 मिर्चे यानि की संपर दीदी ने कुल 14 मिर्चे तोड़ी हाँ चटर अरे वा, देखो, पटर अपने बालों में लगाने के लिए कुछ रंग बिरंगे रबर बैंड लेकर आई है चलो देखते हैं, उसके पास कुल कितने रबर बैंड है मेरे पास 6 लाल और 12 नीले रबर बैंड है दीदी चटर, हम ये कैसे पता लगाएंगे कि पटर के पास कुल कितने रबर बैंड है जोड करके दीदी हाँ, सही बताया तो चलो, जोड करने का जो तरीका हमने अभी सीखा है उसी के प्रयोग से करते हैं दोनों संख्याओं का जोड हमने दोनों संख्याओं को लिखकर बीच में प्लस का चिन लगा दिया अब बराबर का चिन भी लगा दीजे दी लो, ये लग गया बराबर का चिन अब सारे रबर बैंडों को मिला कर गिनते हैं और इनका जोड पता कर लेते हैं 6 प्लस 12 कुल मिला कर हो गए 18 रबर बैंड यानि पटर के पास कुल 18 रबर बैंड है चलो, अब दूसरी विधी यानि तरीके से भी संख्याओं का जोड लिख लेते हैं याद करो बच्चों, हम जोड की जाने वाली दोनों संख्याओं में से एक संख्या को उपर और दूसरी संख्या को उसके ठीक नीचे लिख कर नीचे वाली संख्या के सामने जोड का चिन्ह लगा कर दोनों संख्याओं का जोड करते थे हाँ दीदी याद आ गया अब हम उसी तरीके से संख्याओं को जोड़ेंगे बच्चों पटर की मा ने मौमबत्ती के दो पैकेट खरीदे एक पैकेट में ग्यारह और दूसरे पैकेट में आठ मौमबत्तियां थी तो दोनों पैकेटों में कुल मिलाकर कितनी मौमबत्तियां हुई हम सारी मौमबत्तियों को गिनकर इसका पता लगा सकते हैं दीदी बिल्कुल सही चैटर तो अब यदि हमें कुल मौमबत्तियों का जोड़ पता करना हो तो सबसे पहले हम जोड घटाव टेबल बनाएंगे अब ग्यारह यानि एक दहाई और एक इकाई तो एक लिख दिया हमने इकाई के खाने में और एक दहाई के खाने में प्लस दूसरी संख्या है आठ यानि आठ इकाईया जिसे हम लिख देंगे इकाई के खाने में अब ग्यारह और आठ सारी मिलाकर कितनी मुम्बत्यां हो गए चलो जोडते हैं ग्यारह पहले से हैं तो हम ग्यारह की अगली संख्या यानि बारह से गिनना शुरू करते हैं बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठ्रह और ये उननीस मुम्बत्यां अब लाइन के नीचे उत्तर लिखेंगे यानि उननीस मुम्बत्यां यानि की दोनों पैकिटों में कुल मिलाकर उननीस मुम्बत्यां हुई हाँ बच्चों तो यहां भी हमने संख्या 11 और संख्या 8 का जोड किया ना? हाँ दीदी, लेकिन इस बार हमने दूसरे तरीके से संख्याओं को लिख कर जोडा? हाँ पटर दोनों में जो तरीका आपको ज्यादा असान लगे आप उसी तरीके से संख्याओं को लिखकर उनका जोड़ कर सकते हो अब एक और सवाल चटर और पटर दोनों ने बाजार से कुछ केले खरीदे चटर ने साथ और पटर ने आठ केले खरीदे तो दोनों ने कुल कितने केले खरीदे हाँ तो बताओ चटर ने कितने केले खरीदे साथ केले न और पटर ने आठ केले तो कुल कितने केले खरीदे ये जानने के लिए क्या करेंगे जोड करेंगे न कुल यानी जोड तो साथ प्लस आठ पता करना है साथ की अगली संख्या यानी आठ से गिनना शुरू करते हैं आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंदरह पंदरह के लिए तो अब हम लिखेंगे साथ प्लस आठ के लिए बराबर पंदरह के लिए तो बच्चों, चटर और पटर दोनों ने कुल पंदरह के लिए खरीदे दीदी, अगर इन संख्याओं को दूसरे तरीके से जोड़ेंगे तो ऐसे लिखेंगे ना हाँ, पटर एकदम ठीक तो बच्चों, हमने यहाँ दोनों ही तरीकों द्वारा संख्याओं का जोड़ करके पता लगाया कि चटर और पटर ने कुल कितने केले खरीदे बच्चों, आपने मूर्थ और अमूर्थ रूप में संख्याओं को जोड़ना और लिखना समझ लिया है अब आपको गतिविधियां भी करनी है जिससे आप खेल-खेल में और अच्छे से समझ पाओगे और इसके बाद वर्ग बुक में दिये प्रश्णों का खूब अभ्यास करना है, ठीक है? ओके बच्चों, बाई-बाई! बाई! बच्चों, अब मैं जाती हूँ, कल फिर मिलने आती हूँ इंग्लिश में अब होंगी बातें मैंच सिखेंगे हास्ते-गाते पहेली किस्से और कहानी सुनना अब तुम मेरी जुबानी बात पड़ी है सीधी-सीधी मैं हूँ आपकी संपर्मीदी आपको ये वीडियो देखकर मज़ा आया ना? अगर आप इस वीडियो से संबंधित अन्य संसाधन जैसे की अन्य वीडियो, गतिविधिया, क्विज इत्यादी देखना चाहते हैं तो अब ही डाउनलोड करें संपर्क स्मार्ट शॉला मोबाईल आप्लिकेशन और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे जरूर लाइक करें और भी नए नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना न भूलें मिलते हैं बहुत जल्ड यूट्यूब और संपर्क स्मार्ट शॉला आप पर